नमस्ते दोस्तों, chamatkari totke में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, सोते समय सिरहाने की ओर ना रखें ये चीजें, नहीं रहेगी धन की कमी। जी हाँ, इस जानकारी को बताने से पहले ये मैं आपको बता दूं कि आपने हमारे YouTube channel chamatkari totke को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से vastu shastra से संबंधित वो सारी जानकारियां लेकर आएंगे जिसे आप उपयोग कर अपने जीवन में सुख और समृद्धि पा सकते हैं। जी हाँ, हमारे दार्शनिकों ने प्रातःकाल के भी कुछ नियम बताए हैं तो रात्रि के भी। इस कड़ी में उन वस्तुओं का उल्लेख किया गया है जिन्हें रात को सोते समय सिरहाने की ओर रखने से वास्तु दोष होता है। इसका प्रभाव उस व्यक्ति के जीवन पर होता है। सोते समय हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि ये चीजें हमारे बिस्तर के पास न हों। रात को आप जिस बिस्तर पर सोते हैं उसके सिरहाने की ओर जूते, चप्पल और जुराब नहीं रखने चाहिए। वास्तु के अनुसार इस दिशा में इन्हें रखने से ये मनुष्य के जीवन में असफलताएं लाते हैं। इससे मस्तिष्क की ओर नकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है जो एकाग्रता में बाधक है। जी हाँ दोस्तों, तो वो कौन सी चीजें हैं जिन्हें सोते समय सिरहाने की ओर नहीं रखनी चाहिए? मोबाइल फोन, यह नए युग की वस्तु है और प्रायः लोग रात को सोते समय इसे अपने साथ रखते हैं। विभिन्न शोधों से यह साबित हो चुका है कि मोबाइल फोन को लंबे समय तक साथ रखने, खास तौर से सिर के पास रखने से इसके गंभीर दुष्परिणाम होते हैं। इसीलिए सोते समय मोबाइल फोन तकिए के नीचे या सिर के पास रखकर नहीं सोना चाहिए।
कपड़े। कपड़े शरीर की शोभा बढ़ाते हैं। क्या आप जानते हैं कपड़ों को गलत दिशा में सुखाने से ये आपके जीवन में आने वाली सफलता के रास्ते में बाधक बन सकते हैं। वास्तु की माने तो जिस दिशा में आपका सिर होता है उधर कपड़े ना रखें और ना सुखाएं। खास तौर से अधोवस्त्र नहीं सुखाने चाहिए। झाड़ू। झाड़ू का काम घर का कचरा साफ करना है, लेकिन अगर यह सिरहाने की ओर रखी हो तो जीवन में नकारात्मक प्रभाव लाती है। ज्योतिषियों का मानना है कि झाड़ू को सिरहाने की ओर रखने से मनुष्य का भाग्योदय नहीं होता। नमक। सोते समय बिस्तर को अच्छी तरह झाड़ लेना चाहिए। अगर उस पर कोई अन्य वस्तु हो तो उसे यथास्थान रख देना चाहिए। कई लोगों को बिस्तर पर ही भोजन करने की आदत होती है। इस दौरान वे नमक आदि पदार्थ बिस्तर के पास ही रख देते हैं। वास्तु का मानना है कि सिरहाने की ओर नमक रखने से परिवार के सदस्यों के रिश्तों में कड़वाहट आती है। इसीलिए सोते समय कभी भी नमक अपने पास ना रखें। ओखली। नमक की तरह एक और वस्तु है जो आपके जीवन में विवाद बढ़ा सकती है। वास्तु का मानना है कि रात को सोते समय बिस्तर के नीचे या सिरहाने की ओर ओखली नहीं रखनी चाहिए। इससे भी रिश्तों में तनाव आता है और व्यक्ति सकारात्मक कार्यों में ऊर्जा लगाने के बजाय व्यर्थ के विवादों में पड़ता है। रस्सी। जंजीर या रस्सी जैसी वस्तुएं दैनिक जीवन में उपयोगी हो सकती हैं, लेकिन बेहतर होगा रात को इन्हें बिस्तर के नजदीक ना रखें। वास्तु के अनुसार रस्सी और जंजीर आदि अशुभ प्रभाव लाती हैं। इससे मनुष्य के कार्यों में बार-बार बाधाएं आती हैं और उसके काम बिगड़ते हैं।
तेल। कई बार लोग बिस्तर के नीचे की जगह का सदुपयोग करने के लिए घर का जरूरी सामान वहां रख देते हैं। यह ध्यान रखें कि बिस्तर के नीचे तेल कभी नहीं रखें, खास तौर से जिस दिशा में आपका सिर होता है। माना जाता है कि तेल को इस प्रकार रखने से यह मनुष्य के जीवन की राह को कठिन बनाता है और उसे अपनी मेहनत का उचित फल नहीं मिलता। तो ये थे दोस्तों, सोते समय सिरहाने की ओर ना रखें ये चीजें, नहीं रहेगी धन की कमी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से vastu shastra से संबंधित वो सारी जानकारियां लेकर आएंगे जिन्हें आप उपयोग कर अपने जीवन में सुख और समृद्धि पा सकते हैं। जी हाँ, भगवान आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करें। धन्यवाद।